Hello everyone, welcome to my channel easylearning. अभी Geography में फिजिकल फीचर्स, भौतिक तत्व इंडिया का हम लोग पढ़ रहे हैं। हम लोगों का Himalayan Mountains ख़त्म हो गया है। अगर किसी ने वो वीडियो नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से लिंक लेके देख लीजिएगा। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है and fully map based explanation है। सो नाउ मूविंग ऑन, आज हम लोग पढ़ेंगे द नॉर्दर्न प्लेन या उत्तरस्थ समतल भूमि। ये हम लोग का सारा Himalayan Mountains हो गया। इसके नीचे जस्ट ये जो पोर्शन है वो है द नॉर्दर्न प्लेन्स या उत्तरस्थ समतल भूमि। बेसिकली इसका फॉर्मेशन थ्री मेजर रिवर सिस्टम से ही बना हुआ है, that is the Indus, the Ganga and the Brahmaputra and their tributaries या उपनदी बोल सकते हैं। ये सारे नदी के फ्लो के कारण हम लोगों को एलुवियल सॉइल मिलता है जो कि बहुत ज़्यादा फर्टाइल है या उसे बोल सकते हैं उपजाऊ लैंड है। ये प्लेन हमें हिमालय के फुटहिल्स में मिलेगा जो कि millions of years alluvial soil के डिपॉजिट से बना है एंड इसीलिए ये फर्टाइल लैंड फॉर्म, फॉर्म करता है। एंड ये नॉर्दर्न प्लेन स्प्रेड कर रहा है सेवन लाख स्क्वायर किलोमीटर। ये नॉर्दर्न प्लेन स्प्रेड कर रहा है total area seven lakh square kilometre and यहाँ से लेके यहाँ तक अगर इसका डिस्टेंस देखें तो हम लोग का है ट्वेंटी फोर हंड्रेड किलोमीटर। नाउ इसका विड्थ है टू फोर्टी टू थ्री ट्वेंटी किलोमीटर तक। ये एरिया डेंसली पॉपुलेटेड है because of fertile land and favourable climate and adequate water supply. मतलब यहाँ पे लैंड उपजाऊ है एंड यहाँ का क्लाइमेट बहुत अच्छा है एंड एडिक्वेट वाटर सप्लाई, यहाँ पे वाटर सप्लाई भी बहुत अच्छा है, इसीलिए यहाँ पे पॉपुलेशन ज़्यादा रहता है। जैसे हम लोग का ये नॉर्दर्न प्लेन इंडस या सिंधु नदी, देन गंगा एंड ब्रह्मपुत्र के कारण फॉर्मेशन हो रहा है एंड ये रिवर सारा कहाँ से आ रहा है? नॉर्दर्न माउंटेन से। सो, ये सारे रिवर्स के कारण डिपोजिशनल एक्टिविटीज़ हो रहा है, but in lower course river का वेलोसिटी कम रहता है, सो रिवरियन आइलैंड क्रिएट होता है। ब्रह्मपुत्र रिवर के कारण हम लोगों को एक रिवरियन आइलैंड मिल रहा है जिसका नाम मंजूली है। ना ब्रह्मपुत्र रिवर के कारण यहाँ पे लोअर कोर्स में हम लोग को मंजूली आइलैंड मिल रहा है जो कि आसाम में है। नेक्स्ट हम लोग देखेंगे रिवर्स लोअर कोर्स में स्प्लिट होके न्यूमरस चैनल क्रिएट करता है एंड डिपोजिट करता है स्लिट्स सारे, एंड उसको बोलते हैं, ये सर सारे जो चैनल्स हैं इसे बोलते हैं हम लोग डिस्ट्रीब्यूटर। सपोज एक रिवर फ्लो हो रहा है एंड लोअर कोर्स में ये सेपरेट हो गया, सेपरेट होके साइड में डिपोजिट्स हो गया स्लिट्स, एंड ये सारा जो सेपरेशन है रिवर का, रिवर फ्लो होके सेपरेट हो गया एंड डिफरेंट चैनल्स क्रिएट करने लगा, इसे हम लोग डिस्ट्रीब्यूटरी बोलते हैं। लेकिन अगर एक रिवर फ्लो हो रहा है एंड उसके अपर कोर्स में अगर कोई रिवर आके उसे ज्वाइन करता है, इसे हम लोग ट्रिब्यूटरीज बोलते हैं।
नाउ हम लोग का ये जो नॉर्दर्न प्लेन है वो ब्रॉडली डिवाइड है थ्री डिविजन्स में। First one is Punjab plain, second one is Ganga plain and third one is Brahmaputra plain. ये हम लोग का जो पंजाब प्लेन है इसका क्रिएशन इंडस रिवर के कारण हुआ है एंड इसके ट्रिब्यूटरीज के कारण हुआ है। पंजाब प्लेन का जो लार्जर पोर्शन है हम लोग देखेंगे उसे पाकिस्तान में एंड ये इसका क्रिएशन हुआ है Indus and its tributaries. Indus का ट्रिब्यूटरीज कौन सा कौन सा है, इंडस का ट्रिब्यूटरीज कौन कौन है देखेंगे, झेलम, चेनाब, रावी, सतलेज एंड बियास है। एंड ये सब का ओरिजिनेशन हिमालय से हुआ है और इस सेक्शन को हम लोग दोआब बोलते हैं। डू, दो एब, डू मतलब दो एंड आब मतलब नदी, दोआब बोला जाता है, मतलब दो नदी या दो जल राशि से बना हुआ एरिया को हम लोग दोआब बोलते हैं। सिमिलरली लेकिन पंजाब पांच नदी से बना हुआ है, इसीलिए उसे पंज मतलब पांच और एब मतलब नदी। जैसे ये पांच नदी कौन सा कौन सा है, Jhelum, Chenab, Ravi, Indus and Sutlej. Plain, Ganga plain extends between Ghaggar and Teesta river, मतलब ये स्प्रेड हुआ है घाघर एंड तीस्ता रिवर के बीच में। नाउ गंगा प्लेन कौन से कौन से स्टेट में स्प्रेड हो रहा है चलो देख लेते हैं। जैसे नॉर्थ इंडिया पे यहाँ पे देख सकते हैं Uttarakhand, Haryana, Delhi, Uttar Pradesh, Bihar, Jharkhand partly, then West Bengal, ये सारा एरिया हम लोग का गंगा प्लेन एरिया है। नेक्स्ट इस मैप में हम लोग देखेंगे ब्रह्मपुत्र प्लेन जो कि आसाम में फुली स्प्रेड होके जा रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं Ganga plain, then Punjab plain या इंडस प्लेन। नाउ ये जो नॉर्दर्न प्लेन है उसे डिस्क्राइब किया जाता है फ्लैट लैंड की तरह, विच इज़ नॉट ट्रू। यहाँ पे बहुत वेरिएशन देखने को मिलता है एंड ये फोर रीजन में डिवाइड किया गया है। सपोज ये हिमालय है एंड यहाँ पे upper, lower and middle Himalaya हम लोग को देखने को मिले। ये सपोज हम लोग का शिवालिक है, इसके जस्ट नीचे हम लोग को जैसे दिखाई दे रहा है एट टू सिक्सटीन किलोमीटर तक विड्थ पैरेलल टू शिवालिक हम लोग का ये पेबल्स, अ, नैरो बेल्ट में डिपॉजिट हो रहा है। सो, इस रीजन को हम लोग बोलते हैं भाबर। सो, भाबर के नीचे ही हम लोग को मिलेगा तराई एंड ये भाबर के जस्ट साउथ में ही हम लोग को देखने को मिलेगा। The streams and rivers emerge and create a wetland and swampy and marshy region which is called Terai. So यहाँ पे भाबर के नीचे जो एक वेटलैंड हम लोग को दिख-, दिखने को मिलेगा, रिवर के कारण यहाँ पे वेटलैंड क्रिएट हो रहा है एंड ये स्वैम्पी एंड मडी एरिया है एंड इसे हम लोग बोलते हैं तराई। अ, यहाँ पे हम लोग को फॉरेस्ट भी मिलेगा एंड वाइल्ड लाइफ भी फुली यहाँ पे हम लोग को मिलेगा। द नाउ यहाँ पे जो फॉरेस्ट था आफ्टर पार्टीशन फ्रॉम पाकिस्तान, यहाँ पे एग्रीकल्चरल एक्टिविटी हो रहा है एंड लोगों का सेटलमेंट हो रहा है, माइग्रेशन एक्टिविटी यहाँ पे ज़्यादा हो रहा है। इसीलिए ये सारा यहाँ पे जो सारे, अ, फॉरेस्ट एरिया है उसको क्लियर करके एग्रीकल्चरल एक्टिविटी ज़्यादा ज़ोर शोर से चल रहा है। यहाँ पे हम लोग को दुधवा नेशनल पार्क्स भी मिलेगा।
This one is Dudhwa National Park which is in Uttar Pradesh and ये तराई रीजन में हम लोग को देखने को मिलता है। ना हम लोग का ये जो भांगर है रिवर के फुट प्लेन से थोड़ा डिस्टेंस में या थोड़ा दूर में ये हम लोग को भांगर मिलेगा एंड रिवर के जस्ट अगल बगल में या पास में हम लोग को जो एरिया मिलेगा उसे हम खदर बोलते हैं। खदर है जो कि न्यूअर या यंगर डिपॉजिट हम लोग को मिलेगा, जस्ट वो रिवर के बगल में ही हम लोग को देखने को मिलेगा, जो कि हम खदर बोलते हैं। थोड़ा दूर में रिवर के फुटप्रिंट से थोड़ा थोड़ा दूर अगर हम लोग देखेंगे उसे हम लोग भांगर बोलते हैं। एंड जो कि कैलकेरियस डिपॉजिट कंटेन करता है उस, उसे हम लोकली बोलते हैं कंकर। ये एरिया बहुत फर्टाइल होता है एंड यहाँ पे इंटेंसिव एग्रीकल्चरल एक्टिविटी होते रहता है। Is the completion of northern plain या उत्तरस्थ समतल भूमि। If you have any doubt please let me know in my comment section. Next video में हम लोग पढ़ेंगे peninsular plateau. Now I have a question for all of you, just reply in my comment section. Manjuli river line island जो कि रिवर से निकला हुआ आइलैंड है या द्वीप है, कौन से स्टेट में सिचुएटेड है? अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगा हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा and thank you for watching.